हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म Pariksha Plus पर। टीम की ओर से मैं हूँ रमन मिश्रा। दोस्तों, जैसा कि जीएस प्लस जो टीम के द्वारा प्रोग्राम डिजाइन किया गया है, यानी टेन प्लस कोर्सेज एक साथ उसमें, उसी के तहत जो तीसरी क्लास आपको दी जाती है क्लास थर्ड के रूप में, ये जीएस प्लस की होती है। इसमें मैंने जो है भारतीय राज्य व्यवस्था के संदर्भ में आपको शासन के बारे में और राज्य व्यवस्था के बारे में तीन जो है भाग बनाकर तीन पार्ट में मैंने अलग-अलग चर्चा किया था। वो आपके लेक्चर जो है पढ़े हुए हैं इससे पहले, जो लोग नए देख रहे हैं इसको जो है उन सभी को देख लें ताकि आपको प्रशासन और इन सभी के बारे में सारी चीज़ें पता हो जाए। आज हम लोग दोस्तों शुरुआत कर रहे हैं कि BACKGROUND_OF_INDIAN_CONSTITUTION, ठीक है, भारतीय जो आपका संविधान बना इसकी पृष्ठभूमि क्या रही। तो बैकग्राउंड पढ़ने से पहले सबसे पहले आप जानते ही जानते हैं कि भारत में 1600 की बात है, एक कंपनी आती है जो EAST INDIA COMPANY के तौर पर जानी जाती है। यह कंपनी जब भारत में व्यापार करने के उद्देश्य से आती है और धीरे-धीरे, ठीक है, यह कंपनी यहाँ भारत में व्यापार करना प्रारंभ कर देती है और 1773 से लेकर के यह व्यापार के साथ-साथ आपकी प्रशासनिक भूमिका में भी आ जाती है। यानी भारत पर जो कंपनी व्यापार करने आई थी वह अब प्रशासन करना शुरू कर देती है, प्रारंभ कर देती है। और इसका जो यह प्रशासन रहा यह 1773 से स्टार्ट होता है, ठीक है। सबसे पहले ये जो EAST INDIA COMPANY रही आपकी, EAST INDIA COMPANY, ठीक है, 1600 में यहाँ व्यापार करने के लिए आती है। 1600 में जब ये व्यापार के लिए आती है तो शुरुआत में 1600 में इसको वहां की ब्रिटेन की जो महारानी थी एलिजाबेथ के द्वारा इसको एक चार्टर प्राप्त हुआ। ये कंपनी इससे पहले भी भारत में व्याप-, जो है कंपनी नहीं, अंग्रेज इससे पहले भारत में व्यापार करने आए थे, लेकिन यहां पर फ्रेंच के आगे वो टिक नहीं पाए। इस वजह से जब दोबारा वो आने की सोचे तो उन्होंने यह सोचा कि क्यों ना हम अगर भा-, जो ब्रिटिश की महारानी है या अब ब्रिटिश की जो सामग्री है अगर इनके द्वारा कंपनी पर जो है हाथ जो है रख दिया गया तो हम दोबारा वहां जाएंगे तो हमारे साथ ब्रिटेन की संसद होगी। इस वजह से इन्होंने सबसे पहले एक कंपनी बनाई, ठीक है। कंपनी बनाने का प्रोसेस 1591 से पहले का है, ठीक है। फिर इसमें धीरे-धीरे ब्रिटेन के रसूखदार लोगों को शामिल किया। उसके बाद धीरे-धीरे इन व्यापारियों ने ब्रिटेन की महारानी तक अपनी पहुंच लगाना प्रारंभ किया। उसके बाद जो है EAST INDIA COMPANY को एक पंद्रह, सोलह सौ की बात है, एक राजलेख जो है प्राप्त हुआ, जिसके रा-, जिस राजलेख के द्वारा इन्हें पूर्व की ओर व्यापार करने की अनुमति दी गई थी। भारत में जब ये व्यापार के लिए आते हैं तो इनके व्यापार के अगर देखें तो 1600 से ये प्रारंभ हो जाते हैं। हालांकि भारत में भी पहले उस समय राजतंत्र चल रहा था तो राजा से अनुमति लेनी होती थी, जिनमें इन्होंने कई ऐसे अवसर इनको मिले, कई सारे इन्होंने प्रयास किए। उसके बाद सत्रह तक कई सारी चीजें इनकी चलती रही, ठीक है, क्योंकि जैसे ही आपका बक्सर का युद्ध होता है और बक्सर और प्लासी के युद्ध के बाद सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हुआ और सत्रह सौ चौसठ में जैसे बक्सर का युद्ध होता है, इन दोनों के बाद कंपनी का जो व्यापारिक, व्यापार करने का तरीका रहा ये धीरे-धीरे पलट जाता और ये प्रशासन की ओर बढ़ जाते हैं। सत्रह सौ तिहत्तर यानी सोलह सौ से लेकर के सत्रह सौ तिहत्तर तक ये एक व्यापारिक संस्था के तौर पर रहे। उसके बाद सत्रह सौ तिहत्तर के बाद क्या प्रारंभ होता है, सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर के अठारह सौ अट्ठावन तक हम कंपनी के गुलाम रहे। भारत जो है कंपनी का गुलाम रहा, अठारह सौ सत्तावन आप मान सकते हैं। अठारह सौ अट्ठावन से लेकर के फिर हम उन्नीस सौ सैंतालीस तक एक कंपनी के जो है ब्रिटेन के गुलाम हो गए, यानी कंपनी के आधिपत्य को, ठीक है, ब्रिटेन ने छीनकर अपने आधिपत्य में ले लिया जैसे ही अठारह सौ सत्तावन की यहां पर क्रांति होती है। तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे सोलह सौ में जो कंपनी आई, इस कंपनी के इतिहास को आज मैं सिर्फ प्रारंभ कर रहा हूं आप सभी के सामने, ठीक है, कि सोलह सौ में जो कंपनी आई थी इस कंपनी का इतिहास क्या रहा, EAST INDIA COMPANY ने जितनी चीजें प्रारंभ की है इनके बारे में पहले हम एक झलक देखेंगे, ठीक है। ईस्ट इंड, चूंकि मैंने ऐसे ऐसे फैक्ट यहां रखे हैं जिनसे आपका लोक सेवा आयोग है या कोई छोटे एग्जाम है वो सब प्रश्न पूछते हैं, इसीलिए सभी को एक साथ मैंने रखा है। EAST INDIA COMPANY ध्यान दीजिए, ठीक है। EAST INDIA COMPANY एक निजी व्यापारिक कंपनी थी जिसने सोलह सौ ईस्वी में शाही अधिकार पत्र द्वारा व्यापार करने का अधिकार प्राप्त किया। इसकी स्थापना सोलह सौ के अंतिम दिन महारानी एलिजाबेथ प्रथम के एक घोषणा पत्र द्वारा हुई थी, इकतीस दिसंबर की बात थी। इसका उद्देश्य क्या था, यह लंदन के व्यापारियों की कंपनी थी जिसे पूर्व में व्यापार करने का एकाधिकार प्राप्त था। मतलब सिर्फ यही कंपनी पूरब जो है पूर्व दिशा की ओर व्यापार कर सकती है और इस कंपनी का मुख्य उद्देश्य जो था वो सिर्फ धन कमाना था। अन्य अगर तथ्यों को हम देखें तो ध्यान दीजिए, जो EAST INDIA COMPANY रही एक निजी व्यापारी कंपनी थी। कोई व्यक्ति इसको शुरुआत किया था जिसने सोलह सौ में शाही अधिकार पत्र द्वारा व्यापार करने का अधिकार प्राप्त किया। यह लंदन के व्यापारियों की कंपनी थी जिसे पूर्व में व्यापार करने का एकाधिकार प्रदान किया गया था। इस कंपनी का उद्देश्य तो मुख्य उद्देश्य था धन कमाना, लेकिन सत्रह सौ आठ ईस्वी में EAST INDIA COMPANY की प्रतिद्वंदी कंपनी जिसका नाम सिर्फ था न्यू कंपनी का EAST INDIA COMPANY में विलय किया गया दोनों कंपनियों का। परिणाम स्वरूप the United Company of Merchants of England trading to East Indies की स्थापना हुई। कंपनी और उसके व्यापार की देखरेख गवर्नर इन काउंसिल करती थी। अब हम बात करते हैं कंपनी के भारत आगमन की। ये तो वहां पर ब्रिटेन में सारी चीजें रही। देखिए सोलह सौ आठ की बात है, कंपनी का पहला व्यापारिक पोत सूरत पहुंचा था, क्योंकि कंपनी अपने व्यापार की शुरुआत मसालों के व्यापारी के रूप में करना चाह रही थी। अब जब व्यापार करने यहां आई तो आप जानते हैं उससे पहले भारत में कुछ कंपनियां मौजूद थी, विदेशी कंपनियां।
सबसे पहले मसाले वाले द्वीप से इन्होंने व्यापार करना प्रारंभ किया। 1608 में उनका पहला व्यापारिक पोत सूरत पहुँचा, परंतु पुर्तगालियों के प्रतिरोध और शत्रुतापूर्ण रवैये के ने कंपनी को भारत के साथ सहज ही व्यापार शुरू नहीं करने दिया। पुर्तगालियों से निपटने के लिए अंग्रेज़ों को डच EAST INDIA COMPANY से सहायता और समर्थन मिला और दोनों कंपनियों ने एक साथ मिलकर पुर्तगालियों से लंबे अरसे तक जमकर तड़ जो है तगड़ा मोर्चा लिया। 1612 की बात है अपने यहाँ। कैप्टन बोस्टन के नेतृत्व में अंग्रेज़ों के एक जहाजी बेड़े ने पुर्तगाली हमले को कुचल दिया और अंग्रेज़ों की EAST INDIA COMPANY ने सूरत में व्यापार प्रारंभ कर दिया। 1613 में कंपनी को एक शाही फरमान मिलता है और सूरत में व्यापार करने का उसका अधिकार सुरक्षित हो गया। 1613 में जब शाही फरमान यानी भारत में इसे एक फरमान मिल गया और 1622 की बात है, अंग्रेज़ों ने ओरमुज पर अधिकार कर लिया, जिसके फलस्वरूप पुर्तगालियों के प्रतिशोध या आक्रमण से यह पूरी तरह सुरक्षित हो गई, क्योंकि यहीं से सारे जो है जहाज़ प्रवेश करते थे और इसी पर पुर्तगालियों का पहले कब्जा था, जिससे अंग्रेज़ों के बीच में कोई भी व्यापार नहीं आ सकता था। आगे बात करते हैं कि कंपनी आखिर कैसे कैसे भारत में सफल होती है। तो पंद्रह सौ सोलह सौ पंद्रह से 18 के बीच में सम्राट जहांगीर के समय ब्रिटिश नरेश जेम्स प्रथम के राजदूत सर टॉमस रो ने EAST INDIA COMPANY के लिए कुछ विशेषाधिकार प्राप्त कर लिए। किससे? जहांगीर से। इसके शीघ्र बाद ही कंपनी ने मसूलीपट्टनम और बंगाल की खाड़ी स्थित अरमा गाँव नामक स्थानों पर कारखाने स्थापित किए। किंतु कंपनी को पहली महत्वपूर्ण सफलता मार्च 1640 ईस्वी में मिली थी, जब उसने विजयनगर शासकों के प्रतिनिधि चंद्रगिर के राजा से आधुनिक चेन्नई नगर का स्थान प्राप्त कर लिया कि वहाँ पर इन्हें व्यापार करने की स्वीकृति मिली। यहाँ से कंपनी की असली सफलता आप मान सकते हैं 1640 से। ठीक है, अब धीरे धीरे हम और चीज़ों को देखते हैं। चेन्नई में इन्होंने क्या किया, शीघ्र ही सेंट जॉर्ज किले का निर्माण किया और 1661 में ब्रिटेन के राजा चार्ल्स द्वितीय को पुर्तगाली राजकुमारी से विवाह के रूप में, दहेज के रूप में बंबई का टापू मिल गया। बंबई पूरा टापू पर ही बसा है। चार्ल्स ने सोलह में इसको केवल 10 पाउंड सालाना किराए पर EAST INDIA COMPANY को दे दिया। इसके बाद सोलह और 1677 के बीच में कंपनी के गवर्नर जेराल्ड आयंगियर जिनका नाम था, इन्होंने आधुनिक बंबई नगर की नींव डाली। यह भी पूछता है बंबई नगर की स्थापना किसने की थी? तो बंबई नगर की स्थापना जो है किसने की? कंपनी के गवर्नर जेराल्ड आंगियर ने इसकी नींव डाली थी। अब कोलकाता नगर के बारे में पढ़ते हैं। यह भी आपसे पूछता है कि कोलकाता नगर की स्थापना कब की गई थी। ध्यान दीजिए, सोलह की बात है। सोलह में कंपनी के एक वफादार सेवक जिनका नाम था जॉब चार्नाक ने बंगाल के नवाब इब्राहिम खां के निमंत्रण पर भागीरथी की दलदली भूमि पर स्थित सूतानाती गाँव में कलकत्ता नगर की स्थापना की थी। किस पर? सूतानाती गाँव था, उसी पर कलकत्ता नगर की स्थापना की गई थी। बाद में सोलह ईस्वी में सूतानाती से लगे दो गाँव, एक का नाम था कालीकाता और दूसरा का गोविंदपुर। इन दोनों को उठाकर इसमें जोड़ दिया गया। इस प्रकार पुर्तगालियों के ज़बरदस्त प्रतिरोध पर विजय प्राप्त करने के बाद EAST INDIA COMPANY ने 90 वर्षों के अंदर तीन अति उत्तम बंदरगाह, एक तो बंबई, दूसरा मद्रास, तीसरा कलकत्ता, पर अपना अधिकार कर लिया। ये तीनों बंदरगाहों पर किले भी थे। ये तीनों बंदरगाह प्रेसिडेंसी कहलाए और इनमें से प्रत्येक का प्रशासन EAST INDIA COMPANY के कोर्ट ऑफ़ प्रोपराइटर्स द्वारा नियुक्त एक गवर्नर के सुपुर्द किया गया। EAST INDIA COMPANY का संचालन जो होता था, ये लंदन में लीडल हॉल स्ट्रीट स्थित इसके कार्यालय से होता था। अब कंपनी में दूसरी बात आती है, जब कंपनी भारत में व्यापार करने आई तो सीमा शुल्क पहले देना होता था। सीमा शुल्क से ही इसको मुक्ति कैसे मिली, यह पॉइंट आपका और रोचक है और इससे सवाल भी आपसे पूछता है। सोलह ईस्वी में EAST INDIA COMPANY को बंगाल के नवाब इब्राहिम खां से एक फरमान प्राप्त हुआ, जिसमें कंपनी को बंगाल में सिर्फ़ तीन हज़ार रुपए की राशि सालाना देने पर सीमा शुल्क के भुगतान से मुक्त कर दिया गया। कितना? तीन हज़ार रुपए सालाना इनको देना पड़ता था और सीमा शुल्क के भुगतान से इनको मुक्त कर दिया गया। अन्य यूरोपीय कंपनियों को तीन प्रतिशत शुल्क अदा करना पड़ता था। जितना व्यापार करती थी, उनका तीन प्रतिशत शुल्क उनको देना पड़ता था। ईस्ट इंडिया इंडिया कंपनी के सर्जन, ये जो है लोक सेवा आयोग ने भी पूछा है इसको, ध्यान दीजिए। EAST INDIA COMPANY के सर्जन जिनका नाम था डॉक्टर हैमिल्टन, की चिकित्सीय सेवाओं से खुश होकर सम्राट फर्रुखसियर ने 1715 ईस्वी में एक नया फरमान जारी करते हुए कंपनी को सीमा शुल्क से मुक्त करने वाले पहले फरमान की पुष्टि कर दी। 1715 की बात है, डॉक्टर हैमिल्टन की सेवाओं से खुश हो गया कौन? फर्रुखसियर, क्योंकि फर्रुखसियर जो है कुछ चर्म रोग से पीड़ित था, तो डॉक्टर हैमिल्टन ने उसके चर्म रोग को समाप्त कर दिया था, इससे यह खुश हो गया। और खुश होने के बाद एक फरमान जारी कर दिया EAST INDIA COMPANY को कि आपको सीमा शुल्क से मुक्त किया जाता है। ठीक, तो ये चीजें कंपनी के लिए यहीं से बहुत बड़ी चीज रही। सबसे पहली चीज तो कहां इब्राहिम खान ने जारी किया, उसके बाद जो है सम्राट फर्रुखसियर ने जारी कर दिया। तो दोनों चीजें कंपनी के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रही। अब यहां व्यापार चूँकि हो रहा था, लेकिन व्यापार में भी प्रभुसत्ता बहुत जरूरी थी। उसके लिए क्या हुआ, व्यापार में EAST INDIA COMPANY के इस एकाधिकार का कई अंग्रेज व्यापारियों ने विरोध किया, यह ब्रिटेन की बात है। और सत्रहवीं शताब्दी के अंत में the Indian company trading to the East Indies नामक एक प्रतिद्वंदी संस्था की स्थापना कर दी वहाँ ब्रिटेन के व्यापारियों ने। अब नई और पुरानी दोनों कंपनियों में कड़ी प्रतिद्वंदिता जो है चल पड़ी।
जिसमें पुरानी कंपनी के पैर उखड़ने लगे जो भारत में थी। किंतु भारत और इंग्लैंड दोनों ही जगह अत्यंत कटु और अप्रतिष्ठाजनक प्रतिद्वंदिता के बाद 1708 में समझौता हुआ नई कंपनी और पुरानी कंपनी में, जिसके अंतर्गत दोनों को मिलाकर एक कंपनी बनाई गई और उसका नाम रखा गया the United Company of the Merchants of England trading to the East Indies. यही कंपनी बाद में पूरी तरीके से हर जगह हावी होती। यह संयुक्त कंपनी बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से ही मशहूर रही और डेढ़ सौ वर्षों में वह मात्र एक व्यापारिक निगम ना रहकर एक ऐसी राजनीतिक व सैनिक संस्था बन गई जिसने संपूर्ण भारत पर अपनी प्रभुसत्ता हासिल कर ली। अब थोड़ी सी चीजें आपको ध्यान रखना है 1661 की बात को कि ब्रिटेन के राजा जो पाल, चार्ल्स द्वितीय थे, इनको पुर्तगाली राजकुमारी से विवाह के उपलक्ष्य में दहेज स्वरूप बंबई का टापू मिला था। चार्ल्स द्वितीय ने सोलह में इसको केवल 10 पाउंड सालाना किराए पर ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया और सोलह और 1677 के बीच में कंपनी के गवर्नर जेराल्ड आंगियर ने आधुनिक बंबई नगर की नींव इसी जो है बंबई टापू पर डाली थी। अब हम बात करने जा रहे हैं कंपनी के स्वरूप पे, जो कंपनी बन के भारत की ओर आई थी व्यापार करने के लिए या पूर्व देशों की ओर व्यापार करने के लिए जो आई थी, इसका स्वरूप क्या क्या था, कंपनी में कौन लोग शासन करते थे। ठीक है, ध्यान दीजिए, कंपनी एक साधारण सदस्यों की सभा थी जिसके कार्य का नियंत्रण एक गवर्नर और 24 समितियों को दिया गया। ये 24 समितियां 24 व्यक्ति थे जिन्हें बाद में निदेशक डायरेक्टर बोला गया और उनकी सभा को निदेशक मंडल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोला गया। निदेशक का कार्यकाल एक वर्ष का होता था और वे अगले वर्ष के लिए पुनः चुने जा सकते थे। कंपनी मात्र एक व्यापारिक संस्था थी, वह केवल व्यापारिक निकायों के लिए मान्य विधायी और न्यायिक अधिकार प्राप्त हुए थे इस कंपनी को। इसके अंतर्गत उसे कारावास और अर्थदंड जो है आरोपित करने की शक्ति अंग्रेज कानूनों के अंतर्गत प्रदान की गई थी। 1635 में इंग्लैंड में एक और कंपनी को अनुमति प्राप्त हो गई जिसने जिसमें पुरानी कंपनी को कठिनाई हुई और दोनों कंपनियों में प्रतिद्वंदिता जब बढ़ी तो इसके निराकरण का प्रयास किया गया और भविष्य में ज्वाइंट स्टॉक कंपनियों की स्थापना का मार्ग प्रशस्त हुआ था। उसके बाद बात है सोलह की। सोलह में जॉर्ज ऑक्सेंडेन कंपनी की फैक्ट्री का अध्यक्ष बनाया गया, ये जो 24 लोगों में से थे। सोलह में इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में प्रस्ताव आया कि इंग्लैंड के प्रत्येक नागरिक को विश्व के किसी भी भाग में व्यापार करने का अधिकार है, यदि संसद उससे प्रतिबंधित ना कर दे। इस प्रस्ताव के उपरांत सोलह में एक और कंपनी जिसका नाम था the English Company trading to the East Indies की स्थापना हुई, जिससे लंदन कंपनी संकट में आ गई और 1709 में दोनों कंपनियों का विलीनीकरण हुआ, यानी विलय कर दिया गया और इसका नाम the United East India Company of the Merchants of England trading to the East Indies अस्तित्व में आई और ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से विख्यात हुई। 1717 में ही कंपनी ने दस्तक प्रक्रिया प्रारंभ की थी। दस्तक दस्तक उसे बोलते हैं जो व्यापार करने के लिए एक क्या लिया जाता था, बॉन्ड लिया जाता था, इसी को दस्तक कहा जाता है। दस्तक जो है प्रक्रिया, इस पर भी प्रश्न आए हैं। अगला ध्यान दीजिए, कंपनी के वर्चस्व की अगर मैं बात करूँ तो मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय असहाय, क्योंकि उस समय मुगलों का पतन चल रहा था, कंपनी की फौजों की बढ़ाव और विजय को देख रहा था, चुपचाप बैठा हुआ। उसके देखते देखते कंपनी ने मैसूर के मुस्लिम राज्य को हड़प लिया। हैदराबाद के निजाम ने कंपनी के आगे आत्मसमर्पण कर दिया, वह भी कुछ नहीं कर पाया। लेकिन उसे कुछ चीजें ये रही कि कंपनी ने मराठों की शक्ति को भी काफी क्षीण कर दिया था उस समय तक। राजपूत बलवान वीर तो थे, लेकिन शुरू में इनमें आपसी फूट थी। उन्होंने आत्मरक्षा के लिए कोई बिना वार किए बिना कंपनी के आगे घुटने टेक दिए। इसी समय डेविड ऑक्टरलोनी, जो कंपनी की सेवा में एक मुख्य सेनानायक था, मराठों से दिल्ली की इसने रक्षा की। वारेन हेस्टिंग, जो 1813 से 23 के प्रशासन काल में अगर देखें तो मराठों द्वारा आत्मसमर्पण कर दिए जाने के बाद मुगल सम्राट वस्तुतः कंपनी का पेंशन युक्त भोगी बन गया। अठारह में आसाम की बात है, चाहे आपका 1843 में सिंध की बात करें, उनचास में पंजाब की बात करें या अठारह में दक्षिणी बर्मा, ये सब धीरे धीरे कंपनी के शासन के अंतर्गत आने लगे। समझ गए? तो ये सब कुछ आपका पूरा का पूरा इतिहास रहा कंपनी का, जिसमें EAST INDIA COMPANY के बारे में सारी चीजें मैंने चर्चा की। कल से मैं आपको इसके बाद वाले जितने भी पॉइंट्स हैं, जिनमें ठीक है 1726 के राजलेख से लेकर मैं शुरुआत करूँगा, 1726 के बाद 1773, ठीक है, क्योंकि 1808 जो है सत्रह में जैसे ही प्लासी का आपका युद्ध होता है, तो प्लासी के युद्ध के बाद उसके बाद सत्रह का जैसे बक्सर का युद्ध होता है, इन दोनों युद्धों के बाद अंग्रेज की जो है ये इस कंपनी को बहुत सारी शक्तियाँ मिल गई थी, और जब शक्तियाँ मिलने लगी तो शक्तियों के बाद धीरे धीरे इनको राजस्व की अधिकारिता प्राप्त हुई। फिर बात आती है सत्रह को लेकर के, हालाँकि बीच में कुछ और चीजें ऐसी आई थी जिन पर भी डिस्कस करना है, तो ये वो सारी चीजें ठीक है सब कुछ अगले लेक्चर में डिस्कस करूँगा आप सभी से। तो अब सारी चीजें आपकी जो आपके एग्जाम से जरूरी है सब कुछ स्टार्ट हो चुका है। सारे लोग अधिक से अधिक संख्या में इन सारे नोट्स को प्राप्त करने के लिए आप सभी लोग टीम के द्वारा चलाए जा रहे टेन प्लस प्रोग्राम से जुड़ जाइए, ताकि आपको सभी नोट्स, सभी क्लासेज, सभी क्विजेस सब कुछ मिलते रहें। चलिए भाई, तो फिर नेक्स्ट लेक्चर में कल मिलते हैं। तब तक मस्त होकर इसको पढ़िए, इसकी नोट्स कुछ देर में आपको ग्रुप में उपलब्ध हो जाएगी। धन्यवाद।